नमस्कार दोस्तों, Technicalgyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं परेश मिश्रा। कैसे मैं Jobs की वेबसाइट से हर महीने डेढ़ सौ, दो सौ डॉलर की अर्निंग करता हूँ, ये सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ। हमेशा मैं प्रैक्टिकली वीडियो बनाकर बताते रहता हूँ, तो ये वीडियो भी मैं प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ। तो आप देख ही सकते हो कि मेरा बैलेंस 158 हो चुका है। लगभग 22 या 23 तारीख को इसका पेमेंट मुझे मिल जाएगा। लास्ट पेमेंट मैंने 178.81 डॉलर का लिया हुआ था, ठीक है। तो ये कैसे मैं, कैसी वेबसाइट है मेरी, Jobs की वेबसाइट है, मैं क्या-क्या एड नेटवर्क यूज़ करता हूँ, कैसे Google Adsense को उससे कंबाइन करता हूँ ताकि मुझे हर महीने डेढ़ सौ डॉलर की अर्निंग होती है। तो ये सब कुछ मैं बताने वाला हूँ आपको प्रूफ के साथ, ठीक है। तो चलते हैं अपने डैशबोर्ड की तरफ। सबसे पहले मैं आपको अर्निंग प्रूफ बताने वाला हूँ कि कैसे मैं अपनी अर्निंग डेली बेसिस पे लेता हूँ, पाँच डॉलर, तीन डॉलर, दो डॉलर। आप देख ही सकते हो ये इस तरीके की अर्निंग मैं अपनी वेबसाइट में लेते रहता हूँ। आपके सामने लाइव मैं बताने वाला हूँ। ऐसा मतलब आपको कोई नहीं बताता, लेकिन मैं हमेशा यही बताते रहता हूँ कि आप मोटिवेट हो सको। ज़्यादातर लोग बोलते हैं कि Jobs की वेबसाइट से अर्निंग नहीं होती, ऐसा सब कुछ आपने सुना भी होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। कोई भी वेबसाइट हो, यदि आप मन से काम कर रहे हो, आप अच्छी तरीके से मेहनत कर रहे हो, एसईओ कर रहे हो, तो सब कुछ पॉसिबल है, ठीक है। तो मैं ये सब कुछ बताने वाला हूँ कि मैं अपनी वेबसाइट ओपन करके अब बताता हूँ कि मेरी वेबसाइट किस नीश पे है, क्या है, क्या नाम है उसका, सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। जैसे कि आप देखोगे बिंग के गूगल सर्च कंसोल में जैसे ही आप सरकारी नौकरी लिखोगे और सर्च करोगे तो थर्ड नंबर पे मेरी वेबसाइट आ रही है। आप देख सकते हो सरकारी नौकरी डॉट कॉम, ठीक है। तो ये मेरी वेबसाइट है। अभी यही क्वेरी को आप गूगल के गूगल सर्च कंसोल में आप कभी सर्च करोगे तो इसका पोजीशन चेंज हो जाएगा। अब देखिएगा यही क्वेरी को मैं गूगल के क्रोम में, क्रोम में नहीं मतलब गूगल, ये बिंग का सर्च इंजन है, ऐसे ही गूगल का भी होता है। जैसे कि मैं बताता हूँ, एक मिनट, ये देखिएगा, ये गूगल सर्च कंसोल में मैं सर्च करके आपको सेम क्वेरी बताता हूँ, ठीक है। तो इसमें मेरी वेबसाइट काफ़ी नीचे, मतलब नीचे की तरफ है। तो ऐसा मैं क्या करता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मुझे ट्रैफिक मिलता है। ये एक सीक्रेट आइडिया है, आपको अपनी वेबसाइट न कि गूगल सर्च कंसोल में ही सबमिट करना होता है, बाकी बिंग है, याहू है और भी यांडेक्स है या फिर जापान की जो सर्च कंसोल है उसमें भी आपको सबमिट करना होता है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक आ सके। ज़्यादातर लोग यही बताते हैं कि गूगल सर्च कंसोल में ही अपनी वेबसाइट को सबमिट करना होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। बिंग में भी यदि आप अपनी वेबसाइट को सबमिट करोगे, ज़्यादातर बिंग, माइक्रोसॉफ्ट बिंग का भी ज़्यादातर मोबाइल सपोर्ट करते, ठीक है। यूसी ब्राउज़र जो है माइक्रोसॉफ्ट बिंग का होता है, तो ज़्यादातर मोबाइल में यूसी ब्राउज़र होता है, तो उसमें यदि आपकी वेबसाइट रैंक हो रही है तो आपको ट्रैफिक भी वैसे मिलेगा। तो आप देख सकते हो ये मेरी वेबसाइट है सरकारी नौकरी कॉम डॉट कॉम, ठीक है। तो इस वेबसाइट में मैंने क्या-क्या यूज़ किया है सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। आप जैसे ही मेरी वेबसाइट ओपन करोगे यहाँ पे Google Adsense का ऐड दिखाई देगा, प्लस ये जो ऐड आ रही है ये मेरे पॉपुलर ऐड की ऐड है, ठीक है। ये जस्ट मैंने नोटिफिकेशन इसलिए रखा है कि पॉपुलर ऐड से भी मैं अर्निंग कितनी करता हूँ ये सब कुछ मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो ये जस्ट नोटिफिकेशन से ही मैं पॉपुलर ऐड से इस वेबसाइट से कितना अर्न करता हूँ मैं ये बताने वाला हूँ अभी जस्ट चलते। ये देखिएगा ये पॉपुलर ऐड का डैशबोर्ड ओपन है और लगभग आप देख सकते हो इंडिया में जस्ट नोटिफिकेशन जो मैंने सेंड किया है अपनी वेबसाइट में, इससे ही मेरे को कितनी अर्निंग हो रही है आप देख सकते हो। 225 डॉलर की अर्निंग हो चुकी है जस्ट वो नोटिफिकेशन की वजह से। जस्ट ये जो अलाउ यदि आप कर दोगे तो डेली बेसिस पे आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा पॉपुलर ऐड का, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये मेरी Jobs के रिलेटेड ही आर्टिकल मैं इस इस वेबसाइट में डालते रहता हूँ। कोई भी एक पोस्ट मैं ओपन करके आपको बताता हूँ, जस्ट मिनट। लेकिन इससे पहले मैं एक बात और बता देता हूँ, मैं अपनी इस वेबसाइट में अमेज़ॉन एफिलेट भी करता हूँ। आप देख सकते हो अमेज़ॉन एफिलेट की ऐड भी मेरी वेबसाइट में आपको दिखाई देती होगी। और लास्ट टू डे या कल ही मैंने एक अमेज़ॉन एफिलेट का वीडियो डाला हुआ है। यदि आपने वीडियो नहीं देखा हो तो प्लीज़ देख ले कि अमेज़ॉन एफिलेट से भी आपको काफ़ी अच्छी अर्निंग हो सकती है। आप देखिएगा ये अमेज़ॉन एफिलेट की मैंने दो वीडियो डाला हुआ है कि कैसे आप अपनी वेबसाइट में यूके, यूएसए, कनाडा, जापान से अमेज़ॉन एफिलेट के थ्रू अर्निंग कर सकते हो। इसका प्रूफ भी मैंने आपको बताया था कि कैसे आप एक अमेज़ॉन प्राइम सेल करके तीन डॉलर तक की अर्निंग कर सकते हो। तो अमेज़ॉन एफिलेट भी मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया है और अमेज़ॉन एफिलेट से भी मुझे इसमें अर्निंग होते रहती है। अभी हुई नहीं है लेकिन होगी, क्योंकि मैंने अभी अभी जस्ट अमेज़ॉन एफिलेट भी इससे कनेक्ट कर दिया है। तो ये मेरी वेबसाइट है सरकारी नौकरी कॉम डॉट कॉम। मैं जस्ट इसका डैशबोर्ड ओपन करके बता देता हूँ, लॉगिन करके, ठीक है।
एक मिनट, मैं जस्ट इसका लॉगिन आपको, ये भी मैंने वर्डप्रेस में ही बनाया हुआ है और सरकारी नौकरी कॉम डॉट कॉम ये मेरी Jobs के रिलेटेड ही वेबसाइट है। ये मेरी तीसरे नंबर की Jobs की वेबसाइट है। ऐसी मेरी तीन वेबसाइट है जिसमें मैं सरकारी नौकरी या जितनी भी Jobs, प्राइवेट जॉब, जितनी भी Jobs के रिलेटेड आर्टिकल है सब कुछ मैं डालते रहता हूँ। तीनों वेबसाइट में डालते रहता हूँ। I N D Naukri dot com, Naukri jobs Indian dot com, सरकारी नौकरी कॉम डॉट कॉम और एक जो नौकरी सरकारी रिजल्ट सरकारी Jobs इंडिया डॉट कॉम, ये भी एक मेरी वेबसाइट है। ऐसी चार वेबसाइट मेरी Jobs के रिलेटेड है और चारों वेबसाइट में मैं चारों वेबसाइट मेरी एक ही होस्टिंग प्लान में होस्ट की हुई है। आप देख सकते हैं ये वर्डप्रेस का डैशबोर्ड मैं जस्ट लॉगिन करके बता देता हूँ कि मेरी वेबसाइट में कितने पोस्ट है, ठीक है। तो जस्ट मैं पासवर्ड डाल देता हूँ अपना, ठीक है। तो जस्ट आप देख सकते हो ये मेरा लॉगिन हो गया है। तो आप देख सकते हो इसमें मैंने कितनी पोस्ट डाला हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें मैं सरकारी नौकरी के रिलेटेड आर्टिकल या जितनी भी Jobs के रिलेटेड आर्टिकल मैं इसमें डालते रहता हूँ। आप देख सकते हो जितनी भी मतलब Jobs के रिलेटेड आर्टिकल ये सब कुछ मैं डाल सकता हूँ। तो ज़रूर एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा मेरी इस वेबसाइट में, ठीक है। तो यदि ज़्यादातर लोग बोलते हैं कि Jobs की वेबसाइट से अर्निंग नहीं होती, ऐसा नहीं है। आप तन मन धन से अच्छी तरह मेहनत करोगे तो काफ़ी अच्छी अर्निंग होती है। तो मैंने इसमें तीनों एड नेटवर्क लगा दिया है। एक तो मैंने Google Adsense लगाया हुआ है, उसकी उसका प्रूफ मैंने आपको बताया है। प्लस जब भी मेरी वेबसाइट ओपन करोगे यहाँ पे एक पॉपअप ओपन होता है नोटिफिकेशन, ये पॉपुलर एड का है। और दूसरी बात, यहाँ पर आप नीचे जाओगे, क्योंकि मेरी Jobs के रिलेटेड ये वेबसाइट है तो मैंने इसमें एफिलेट जो लिंक लगाया है तो Jobs के रिलेटेड ही लिंक लगाया है। जैसे कि ये सरकारी नौकरी की पोस्ट है तो इसमें ज़्यादातर लोग जैसे रेलवे की बुक से परचेस करना चाहेंगे, ठीक है। तो इससे मुझे अर्निंग होती है। यदि कोई बंदा मेरी वेबसाइट में आकर इस एफिलेट लिंक्स के थ्रू मुझे अर्निंग करता है तो मुझे इसका कमीशन मिलता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये मेरी पॉपुलर एड की ऐड भी इसमें दिखाई दी। प्लस इसमें मैंने एफिलेट होस्टिंग एफिलेट भी किया हुआ है। तो आप देख सकते हो ये जो बैनर मैंने लगाया हुआ है एफिलेट लिंक है होस्टिंग का, ठीक है। तो इसके थ्रू यदि आप होस्टिंग परचेस करते हो तो मुझे इसमें काफ़ी अच्छी मतलब सिक्सटी फाइव डॉलर तक की एक एफिलेट यदि मैं बेचता हूँ कभी HostGator या फिर A2 Hosting या कोई भी अलग-अलग होस्टिंग की मैंने इसमें बैनर लगाया हुआ है, तो यदि कोई बंदा मेरी इस ऐड में क्लिक करके कोई होस्टिंग परचेस करता है तो मुझे सिक्सटी फाइव डॉलर मिलता है। आप देख सकते हो, ज़रूर विजिट कीजिएगा मेरी इस वेबसाइट में। ये वाला बैनर में यदि आप क्लिक करोगे तो मुझे सिक्सटी फाइव डॉलर मिलेगा। प्लस ये जो आ रहा है ये अमेज़न एफिलिएट लिंक है, जिससे के थ्रू यदि आप परचेस करते हो तो मुझे कमीशन मिलता है, ठीक है। तो इसमें Google Adsense की ऐड भी आपको दिखाई देगी और Google Adsense की ऐड एक्चुअली इसमें थोड़ी Jobs की वेबसाइट है तो इसमें सीपीसी थोड़ा लो मिलता है, लेकिन इतना एनफ होता है कि डेढ़ सौ दो सौ डॉलर यदि आपको मंथली मिलता है तो काफ़ी अच्छा होता है। नो प्रॉब्लम, कोई डाउटफुल केस नहीं है, काफ़ी अच्छी अर्निंग होती है मेरे को, ठीक है। तीन चार डॉलर पर डे की अर्निंग काफ़ी अच्छी मानी जाती है। आप देख सकते हो मेरी वेबसाइट में लगभग कितनी पोस्ट है, मैं वो सब कुछ आपको बता देता हूँ। मेरी वेबसाइट में लगभग मैं बताता हूँ चार सौ बयासी पोस्ट मैंने डाला हुआ है मेरी वेबसाइट में। आप ज़रूर विजिट कीजिएगा। जैसे ही आप सरकारी नौकरी गूगल के सर्च कंसोल, गूगल के सर्च इंजन में सर्च करोगे तो काफ़ी नीचे में मेरी वेबसाइट दिखाई देगी, लगभग टेन पेज पे। लेकिन यदि आप बिंग का यदि आप सर्च कंसोल यूज़ करते हो और गूगल सरकारी नौकरी आप टाइप करोगे तो लगभग तीसरे नंबर पे मेरी वेबसाइट आएगी, ये सरकारी नौकरी कॉम डॉट कॉम, ठीक है। तो ज़रूर विजिट कीजिएगा मेरी वेबसाइट में। और कुछ भी इसमें डाउटफुल आपको लग रहा हो या कोई समझ में नहीं आ रहा हो, कोई भी क्वेरी हो आपको Google Adsense को लेकर या पॉपुलर ऐड को लेकर या अमेज़न एफिलिएट को लेकर, तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा, ठीक है। ज़्यादातर लोग मुझे कमेंट के ज़रिए या मेल के ज़रिए ज़रूर पूछते हैं और मैं उसका जितना भी हो सके मुझसे उतना मैं उनको मतलब सॉल्यूशन प्रोवाइड करता हूँ। तो जैसे ही मेरी वेबसाइट में आप जाओगे तो इसमें अभी अभी मैंने ऐसा भी किया है कि कुछ कुछ मतलब जनरल नॉलेज वाले भी पोस्ट में इसमें डाल सकता हूँ, डाल देता हूँ। जैसे अभी रक्षाबंधन आ रही है तो top fourteen Rakshabandhan coupon get discount on gift, आप जैसे ही इसको रेड करोगे तो आपको पता चलेगा इसमें एफिलिएट लिंक होगी, क्योंकि राखी कोई ऑनलाइन रक्षाबंधन आ रही है तो ऑनलाइन कोई परचेस करेगा, ठीक है, तो इससे मुझे कमीशन मिलता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो होस्टिंग का बैनर लगाया हुआ है, क्लिक here तो अमेज़न कूपन, अमेज़न में अमेज़ोन एफिलेट में भी ये भी एक होता है कि आप कूपन के थ्रू उनको बेच सकते हो, तो इससे भी मुझे काफ़ी अच्छी अर्निंग होती है। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कोई भी आपको डाउट हो या कुछ भी प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट कीजिए, और मैं ऐसे ही अपनी टेक्निकली वीडियोस विथ प्रूफ के साथ बताते रहता हूँ ताकि आपकी हेल्प हो सके। ठीक है, तो ये मेरा Google Adsense अकाउंट है और इसमें मैंने काफ़ी अच्छी अर्निंग आपको बताया है। कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो ज़रूर मुझे कांटेक्ट कीजिएगा। Thank you for watching.